नमस्कार दोस्तों इस कविता का शिर्षक है चाद मेरी उपासना नहीं एक ग्रह है और मित्रों ऐसा है कि अभी अभी चोछंदा का पर्व बीता है जो कि उत्तरी बिहार में हमारे शहर मुझफरपुर में पुड़े धूंधाम से मनाया जाता है और यहां पर ही पिहार का ही पर्व है चट जिसमें खरना चांद के लिए दिया जाता है वह आरगे तो रात में वह भी पूजा होती है और यू भी इद हम सब जानते हैं बहुत से पर्व हैं जो चांद के लिए बहरहार अभी अभी जबकि हमने अपना साटलाइट अपना मौका है इस कविता को सुनने का चांद मेरी उपासना नहीं एक ग्रह है अधिक उर्जा अधिक आधिक काम की लड़ाई लिए उनका घेरे रहना दिन ही नहीं रात का हर घंटा दिन का खाना रात का सोना रात की अध्वत शांती में जब खिड़की के बंद पल्ले के भीतर भी चंद चंद कर आ रही हो चादनी उनका पकड़ा देना सब बिगड़े कामों की लिस्ट देना हवाला आपकी तमाम हारों का सवाल या सांत्वना सवाल या सांत्वना बेधते हैं दोनों आप ही के नहुए कामों की लिए हुए अंतहीन दुहाई भर गई है कमरे में अब और अचानक गायब हो गई है चादनी और अचानक गायब हो गई है चादनी या प्रित्वी घूमाती है, हमारी धुन पर जरा देर नहीं, मैं कोई का पालिक नहीं, न कोई श्मशान जागरण है, चांद की रोशनी के चार ओर, मैं केवल एक कलाकार हूँ, चांद मेरी प्रेमी का, उसके साथ होते भी, क्या संभव है कोई हार? उसके साथ होते भी, क्या संभव है कोई हार? शुक्रिवाँ